Good morning everyone, welcome to Economic Times daily analysis and explanation series. आज है eighth of December and day है वेडनेसडे। सबसे पहली बात, very very sorry to all of you कि सेवन दिसंबर को वीडियो कल नहीं आ पाया था। सो रीज़न उसका ये था कि मैं एक वेडिंग के अंदर था तो कल नहीं डाल पाया था वीडियो, और आज डिले हो गई क्योंकि मैं सुबह थोड़ा लेट आया हूँ वहाँ से। सो सॉरी फॉर that. और अब से वीडियो वैसे ही रेगुलर ही रहेंगे। और इसके अलावा एक क्रिप्टो करेंसी के ऊपर वीडियो आज या कल में आ जाएगा, जिसके अंदर जैसे क्रिप्टो करेंसी से अभी क्या चल रहा है, पिछले जब से माइनिंग स्टार्ट हुई है, जब से बनी है क्रिप्टो करेंसी, आप लगभग तब से मान के चल सकते हैं कि तब से अभी तक का पूरा एक समरी वीडियो पूरी डिटेल के अंदर उसके अंदर बता रखा होगा मैंने, वो आने वाला है चैनल के ऊपर। तो सब्सक्राइब कर लेना। वैसे भी हम काफ़ी क्लोज हैं थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर्स के, तो आप शेयर कर देना प्लीज़ हमारे चैनल को एक बार प्लीज़। तो thank you very much for that if you have done. Start करते हैं फर्स्ट न्यूज़ से। Sensex and Nifty jump 1.6% in sync with Asian markets. तो सेंसेक्स और निफ्टी मेरे ख्याल से वापस बताने की ज़रूरत नहीं है, इंडिया के इंडेक्सेस हैं ये मेन, जिसके अंदर थर्टी एंड फिफ्टी स्टॉक्स आते हैं रिस्पेक्टिवली। सेंसेक्स के अंदर थर्टी और निफ्टी के अंदर फिफ्टी। नाउ ये दोनों ही इंडेक्सेस लगभग वन पर वन पॉइंट सिक्स परसेंट या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जंप किया है इन्होंने in sync with Asian markets. इसका क्या मीनिंग है? एशिया का मतलब I hope आपको पता हो, कॉन्टिनेंट होते हैं जो सेवन कॉन्टिनेंट्स, उसके अंदर एशिया है, लगभग लार्जेस्ट है शायद। तो एशिया के जो मार्केट्स हैं, जैसे चाइना का मार्केट हो गया, कोई जापान का मार्केट है, मैंने यहाँ पे कुछ नाम लिख भी रखे हैं, तो वो मार्केट्स भी कल जंप किए थे। तो क्या होता है, एशियन मार्केट के अंदर, मतलब किसी भी मार्केट के अंदर सेम तरह का मूवमेंट होता है, तो वहाँ पे पीछे रीज़न निकालने की कोशिश की जाती है। जैसे अगर मान लेते हैं इंडिया का मार्केट बूम कर रहा है, उसके साथ साथ अमेरिका का मार्केट बूम कर रहा है, तो हो सकता है कि ऑयल के प्राइसेस में कुछ चेंजेस हुए हों, क्योंकि हम दोनों ही मतलब अमेरिका और इंडिया ऑयल बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं बाहर से, तो वो हो सकता है कि रीज़न। मान लेते हैं इंडिया का और चाइना का कुछ सेम पैटर्न के अंदर स्टॉक मार्केट फॉलो कर रहा है, तो उसका रीज़न हो सकता है कि इस हमारी एरिया के अंदर बारिश ज़्यादा हुई हो या फिर मानसून या फार्मिंग अच्छी हुई हो, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। तो ट्रेंड्स आइडेंटिफाई करने की कोशिश होती है। तो यहाँ पर एशियन मार्केट ने अच्छा परफॉर्म किया है। आप देख सकते हैं कि सेंसेक्स की अगर हम सिर्फ बात करेंगे तो अभी तक के जितने भी हाईएस्ट रिकॉर्ड गेन रहे हैं एक दिन के अंदर, उसके अंदर दिसंबर सेवन, जब वीडियो नहीं आ पाया तो दिसंबर सेवन का जो है इसके अंदर, मतलब आपको भी बहुत नीचे लग रहा होगा, बट ये हाईएस्ट गेन की लिस्ट है। तो 886 पॉइंट का गेन होना बहुत बड़ी बात होती है, one point five six percent. तो इस तरीके से सितंबर 23 में इससे पहले था, उसके बाद अभी दिसंबर सेवन में चल रहा है। एशियन मार्केट्स की जो मैं बात कर रहा था वो यहाँ पर मेन एशियन मार्केट जिनको बोला जाता है वो ये है। पहला है आपका टोक्यो का स्टॉक एक्सचेंज, ये जापान के अंदर बेस्ड है, मतलब शंघाई का स्टॉक एक्सचेंज ये चाइना है, और हांगकॉन्ग हांगकॉन्ग है, हांगकॉन्ग स्टॉक एक्सचेंज। तो ये तीनों इंडेक्सेस हैं, इनके बहुत सारे जैसे एन एस ई है हमारे इंडिया का, बी एस ई है इंडिया का। तो उसी तरीके से जैसे निफ्टी का, निफ्टी एक इंडेक्स हुआ एन एस ई का, तो टोक्यो का इंडेक्स है निक्की, शंघाई का भी एक है, हांगकांग का एच एस ई है। तो इस तरीके से हर जगह पे इंडेक्स होती है एक चीज़, और एक होते हैं एक्सचेंजेस। एक्सचेंजेस को अगर आपको नहीं समझ में आया अभी भी तो आप उनको स्टॉक्स की दुकान बोल सकते हैं एक तरीके से, बहुत ईजी भाषा में। और इसके अलावा a top doctors body warned of a massive third wave. तो वहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ कि आ, जो एक ट्रेंड आइडेंटिफाई करने की कोशिश की गई वो ये है कि domestic monetary policy of India और वेरियस अदर कंट्रीज़ के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है, ये एक आरबीआई या फिर सेंट्रल बैंक कहना चाहिए। सेंट्रल बैंक जो होता है किसी कंट्री का, वो डिसाइड करता है उसके पास जो भी पावर्स है वो उन अपनी पावर्स का कितना कितना कैसे कैसे यूटिलाइज करेगा। मान लेते हैं कि सेंट्रल बैंक के पास ये पावर है कि वो बैंक के लोन रेट को डिसाइड करेगा कि एजुकेशनल लोन दस परसेंट पे देना है फॉर एग्जांपल, तो वो दस परसेंट पे देना ये उसके लिए पावर नहीं होती, उसके लिए पावर है कि कितने पे देना है वो उसको डिसाइड करना है। तो दस परसेंट पे देना है, बारह पे देना है, वो सब वो डिसाइड करता है। और ऐसी बहुत सारी चीज़ों को डिसाइड करना, क्यों डिसाइड करना, उसके लिए कमेटी बिठाना, वो सब मॉनेटरी पॉलिसी फॉर्मेशन के अंदर आता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी काफ़ी सारे एशियन कंट्रीज़ की डोमेस्टिक जो है, मतलब एशिया के अंदर ही आती है, तो उनकी में एक एक्सपेक्टेशन ऐसी है कि मार्केट के अंदर ज़्यादा मनी आ सकती है। उसके अलावा जो एक थ्रेट वाली बात है जिसको मार्केट एक तरीके से इग्नोर करता हुआ दिख रहा है इस न्यूज़ के अंदर, a top doctors body warned of a massive third wave. एक बहुत बड़ी डॉक्टर्स की बॉडी है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, आपने I M A शायद सुना होगा, तो ये उसकी शॉर्ट फॉर्म ही है, मतलब लॉन्ग फॉर्म ही है। तो उन्होंने ही बोला है कि ओमिक्रॉन के बहुत सारे केसेस हो जाएंगे, और अगर आप इनकी ऑफिशियल स्टेटमेंट देखेंगे जैसे यहाँ पे भी लिखा है, तो उन्होंने मैसिव थर्ड वेव जैसे स्ट्रॉन्ग वर्ड का भी यूज़ किया है यहाँ पर। बाकी फियर गॉज जो है बेसिकली क्या होता है, एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है, इसके अंदर सारे ही स्टॉक एक्सचेंज स्टॉक होते हैं इंडिया के अंदर जो भी है, तो वो कूल ऑफ हो गया था। तो यहाँ पर देखा ही जा रहा है, मतलब इससे फियर पता चला, चल सकता है कि कितना वॉलेटिलिटी चल रही है। तो फियर जो है gauge drop ten percent, eight sorry eight percent, eight percent से भी नीचे फियर चला गया है, जो वायरस है इसका मार्केट्स के ऊपर असर पड़ने का, इस तरीके से यहाँ पर। तो ये हमने पूरी न्यूज़ कवर कर ली। अगर आपको जैसे स्टॉक मार्केट शेयर या फिर स्टॉक एक्सचेंजेस इन सब में किसी में भी डाउट हो तो आप कमेंट कर देना नीचे, ठीक है। उसके अलावा काफ़ी सारे रिक्वेस्ट ये भी आ रहे थे कि ये रिक्वेस्ट बेसिकली ये थी कि जो व्हाट्सएप के ऊपर हमें पेपर सेंड कर दें क्या, तो उसके लिए क्या है कि व्हाट्सएप मैंने इसलिए ग्रुप नहीं व्हाट्सएप पे नहीं बनाया, टेलीग्राम पे बनाया पेपर्स वगैरह के लिए, क्योंकि वो उसमें नंबर शेयर हो जाता है तो उसमें दिक्कतें हो सकती हैं। बट से फिर भी अगर आपको टेलीग्राम आप यूज़ नहीं करते हैं, कुछ ऐसा है, तो आप नीचे जाके अपना नंबर ड्रॉप कर सकते हैं। मैं कोई ब्रॉडकास्ट बना दूँगा जिसके अंदर फिर आपको पेपर, न्यूज़पेपर मिल जाएगा, व्हाट्सएप पे ही मिल जाएगा। तो उस तरीके से नाउ अभी के लिए हम नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। F M C G companies move to ease traditional distributors pain. ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। F M C G sector के अंदर क्या चल रहा है उसके लिए आप ये वाली न्यूज़ को यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर पहले क्या बोला है कि ट्रेडिशनल ट्रेडिंग जो है, जो आपके घर के आसपास दुकानें हैं, किराने स्टोर्स हैं, तो वो 90% अकाउंट करते हैं F M C G. F M C G मतलब क्या होता है? फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, जो फटाफट जो यूजेज होती है जिन चीज़ों की, जैसे आपके जो डेली यूज़ के प्रोडक्ट हैं, आटा दाल चावल वगैरह वगैरह, और आपके पैकेज फूड्स होते हैं मैगी वगैरह, और जो ये खाने वाले क्रैक्स लेस सब कुछ एफ एम सी जी के अंदर आता है। शैम्पू से लेकर आपके बियर्ड मतलब जो हेयर वगैरह के इक्विपमेंट्स होते हैं, वो सब चीज़ें एफ एम सी जी के अंदर आती हैं। तो ये सब जो है आ, इनके अंदर 90% ट्रेडिंग ट्रेडिशनल तरीके से ही होती है आज की डेट में, जब ऑनलाइन के अंदर सब कुछ बहुत अच्छे से अवेलेबल है। बिग बास्केट है, ये है, वो है, बहुत सारी चीज़ें हैं, अमेज़न वगैरह। तो उस तरीके से अब यहाँ पर पैकेज्ड एंड ग्रोसरी, मतलब अब क्या है, अब ये चीज़ ऑनलाइन पैक्स ओनली पैक्स के ऊपर शिफ्ट हो रही है। जैसे क्या होगा, एक आपने घर का सामान लेते हैं लोग, तो कंपनी के पास डेटा है कि क्या क्या जनरली हमारा बिकता है, एक कंज्यूमर क्या क्या लेके जाता है, तो वहाँ पर उनका वो एक पैक बना देगी। एक पैक क्या होगा कि उसके अंदर सब चीज़ें डाल देंगे, जैसे कुछ भी होगा, जैसे एक आटा दाल चावल वगैरह वगैरह एक पैकेट्स बना दिए उसके, तो वो एक बास्केट जैसे होती है वो बना दिया, तो उसको ऑनलाइन ओनली मोड में ही सेल करेंगे कि आप ऑनलाइन ही खरीद सकते हैं उसको। और वहाँ पे डिफरेंशियल प्राइसिंग, यहाँ पे जो वर्ड लिखा है कि package and grocery consume, package grocery and consumer goods companies are escalating introducing are escalating introducing online only packs. Online only packs मतलब आप सिर्फ ऑनलाइन मोड से उनको मंगा सकते हैं विद डिफरेंशियल प्राइसिंग। इसका क्या मीनिंग होता है कि आप एक जगह पे एक गुड को सस्ता बेच रहे हैं और एक जगह पे एक गुड को महंगा बेच रहे हैं, तो उसमें क्या होता है कि आपका मोटिव ये होता है कि आप सस्ती वाली जगह पे अटेंशन ड्रॉ करना चाह रहे होते हैं। हालांकि आप सेल महंगे वाली जगह से भी करें, कोई लेगा तो ले सकता है, बट आपका मोटिव सस्ती वाली जगह पर होता है। तो वो बेसिकली डिफरेंशियल प्राइसिंग का कॉन्सेप्ट है कि ये ऑनलाइन में थोड़ा सा सस्ता रखेंगे, कुछ डील्स वगैरह निकाल देंगे, कुछ कैशबैक वगैरह वाला कुछ रख सकते हैं, कूपन रख सकते हैं कि आपने हमारे यहाँ से लिया, आपको जितना भी आपने माल लिया है उसका टेन परसेंट आपको कूपन मिल जाएगा, आप नेक्स्ट टाइम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो उनके लिए उनकी नेक्स्ट टाइम की सेल्स के लिए भी प्रमोशन हो गया एक तरीके से। तो वो सब चीज़ें हो सकती हैं डिफरेंशियल प्राइसिंग के अंदर जो ऑनलाइन ओनली इनका मोड होगा। And new terms of trade with better margin for traditional distributors as new set of deep pocketed wholesalers disrupt traditional distribution models. तो बेसिकली यहाँ पर हर ही सेक्टर के अंदर ही कोशिश की जाती है कि होलसेलर्स ख़त्म हो जाएं किसी तरीके से। रिटेलर्स ख़त्म करने की पहले लोग नहीं सोचते हैं कि कंपनी खुद से कस्टमर को डिलीवर कर दे, ये चीज़ें नहीं सोची जाती हैं। सोचा जाता है कि हम जिसको दे रहे हैं वो डायरेक्टली कंज्यूमर को दे दे, क्योंकि वहाँ पर हम एक एरिया में एक पर्सन को अगर दे देते हैं तो वो कंज्यूमर लाचार एक तरीके से, वो वहाँ पर जाएगा ही जाएगा। बट होलसेलर क्या है, वो फालतू में एक चेन बढ़ाने वाली चीज़ होती है। तो होलसेलर्स को डिसरप्ट करने की ही इस मॉडल में बात हो रही है। तो ये हमने यहाँ पर देख लिया। क्रिप्टो एक्सचेंजेस, ये बहुत ही अच्छी एक बात है यहाँ पर। क्रिप्टो लॉ जो है उसमें एक फॉलोअप न्यूज़ आई है यहाँ पर, आप कह सकते हैं। क्रिप्टो लॉ मैंने आपको बताया कि विंटर सेशन के अंदर अभी प्रेजेंट होने लग रहा है और कैबिनेट ने उसको अप्रूवल के लिए अभी मांगा नहीं है, बट फ्यूचर के अंदर बहुत ही जल्दी मांग सकता है। नाउ अब इसके अंदर एक और एडिशन जो है, या आप कह सकते हैं एक और बात पता चली वो ये है कि क्रिप्टो एक्सचेंजेस अगर उन्हें वर्क करना है, सॉरी ये शायद आपके रोटेट हो गया होगा, बट वापस आते हैं, अगर उनको वर्क करना है तो मतलब क्रिप्टो एक्सचेंजेस की तरह फंक्शन करना है तो वहाँ पर उन्हें लाइसेंसेस की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। तो लाइसेंसेस के लिए सीधी सी बात है कुछ कंडीशंस होती हैं। तो कंडीशंस में पहली जो मेन कंडीशन है वो ये है कि आपकी जो पूरा एक्सचेंज है उसकी नेटवर्थ 100 करोड़ से ऊपर होनी चाहिए। दूसरा एक कंडीशन है कि आप प्रॉफिट एंड प्रॉपर होनी चाहिए, आपके डायरेक्टर जो शेयर होल्डर्स हैं वो सब हैं, वो सब फिट एंड प्रॉपर क्राइटेरिया के अंदर, मतलब जैसे कोई मान लेते हैं किसी क्रिप्टो एक्सचेंज वाली कंपनी है, उसका डायरेक्टर है, उसके ऊपर केसेस चल रहे हैं, जेल में गया हुआ है वो पहले कभी और अभी कोई ऑनगोइंग केस चल रहा है, तो वो सब एक आइडेंटिटी के लिए अच्छी बात नहीं होती है, तो वो उसको fit and fit and proper criteria से बाहर कर देंगे। तो इस तरीके से फिट एंड प्रॉपर जो होगा वही ये बना सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है यहाँ पर, stock exchanges such as N S E and B S E could also be allowed to have separate crypto segments. तो यहाँ पर एन एस ई और बी एस ई को भी अलाउ कर दिया जा सकता है, अभी हुआ नहीं, कुड भी है, तो कुड भी, could also भी मतलब वही, तो हो सकता है एन एस ई और बी एस ई के भी अपने क्रिप्टो एक्सचेंजेस आ जाएं। और अगर ये पॉइंट यहाँ पर है, इसका मीनिंग ये है कि क्रिप्टो बैन नहीं होने वाला है, सीधी सी बात है, क्रिप्टो बैन नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर ये हो गया। यहाँ पर several platform such as coin D C X, WazirX and ZebPay facility facilitate trading in crypto currency. तो यहाँ पर वो ये है कि क्या है, क्रिप्टो लॉ जो है वो ऐसे जो बड़े बड़े एक्सचेंजेस हैं, कॉइन डी सी एक्स हो गया, वजीरएक्स हो गया, इनके पता नहीं कितने मिलियंस में लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है। तो जो भी लॉ बनेगा वो कम से कम इनको ध्यान में रख के बनेगा, या फिर इनसे बात करके ही उसको हम पास वगैरह कर रहे होंगे। तो यहाँ पर अभी बात जो हुई है उसके अंदर कॉइन डी सी एक्स, वजीरएक्स और जेब पे फैसिलिटेट करते हैं trading in crypto currency. Basically इनके प्रमोटर्स वगैरह जो हैं वो फिट एंड वो है, क्या था कि फिट एंड प्रॉपर है।
और उसके अलावा इनका जो नेटवर्थ है पूरे एक्सचेंज की वो सौ करोड़ से ऊपर है। तो ये हो गया यहाँ पर। Further the crypto platforms registered with the designated regulator would have to ensure know your customer K Y C requirement. वो ये कि अगर आपको अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो आपको के वाई सी करवाना पड़ेगा, वो तो अभी भी होता ही है, तो उसमें कोई ऐसा नहीं बात। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा कवर हो गया। Now Hyundai plans four crore और EV push, four thousand crore EV push for a new age fleet. Basically Hyundai अपने छः ईवी के नए मॉडल्स निकालने की कोशिश कर रहा है नेक्स्ट सेवन ईयर्स के अंदर, जिसके अंदर पहला मॉडल जो इनका है, पहले दो मॉडल्स एक्चुअली, एक प्रीमियम सेगमेंट के अंदर, एक आप कह सकते हैं कि यूटिलिटी सेगमेंट के अंदर अगले साल आने वाले हैं, लाइकली नेक्स्ट ईयर। तो वही सब है यहाँ पर इसके अंदर बताया हुआ है। और उसके लिए टोटल इन्वेस्टमेंट जो है इसकी फोर थाउजेंड करोड़ के आसपास कर रहे हैं। The first of these products आपको नीचे दिख रहा होगा will hit Indian roads as early as next year हो सकते हैं। ना Hyundai's decision comes as Tata Motors, वही है कि यहाँ पर ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर भी ओलिगोपॉली जैसा कुछ कुछ हुआ हुआ है। ओलिगोपॉली क्या होता है कि कुछ ही सेलर्स हैं, तीन चार सेलर्स बने हुए हैं और मेजर जो सेलर्स हैं वो तीन चार ही हैं, और मतलब ऐसा कोई फिक्स नंबर नहीं है, बट जैसे टेलीकॉम सेक्टर है उसके अंदर तीन है, उसको परफेक्ट एग्जाम्पल बोला जाता है ओलिगोपॉली का, क्योंकि जैसे वोडाफोन है, एयरटेल है, जियो है, उसके अलावा कोई नहीं दिखता है, तो वो ओलिगोपॉली का एग्जाम्पल होता है। ओलिगोपॉली का एक फीचर होता है कि अगर आप भी कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो आपके कॉम्पिटिटर्स को भी जल्दी से प्रोवाइड करनी पड़ेगी, नहीं तो वो अपना मार्केट शेयर लूज़ कर देंगे। तो यहाँ पर टाटा मोटर्स ने भी दस मॉडल्स का एक रिपोर्ट निकाला था कि वो निकालने वाले हैं, तो ह्युंडई ने भी निकाल दिया है। हालांकि मारुति सुजुकी ने अभी के लिए डेफर कर दिया है और अभी के लिए वो अपनी ही कार्स पर एसयूवी सेगमेंट पर फोकस ज़्यादा कर रहे हैं। हमने एक न्यूज़ पहले भी देखी थी इस बारे में। ना ये हो गया यहाँ पर। अब यहाँ पर ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर आप इस चीज़ को डाल सकते हैं, जैसे कि अगर आपको देखना हो कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर क्या हुआ था, अगर आपसे कोई इंटरव्यू में पूछे, किसी क्वेश्चन की फॉर्म में पूछे, किसी भी तरीके से पूछे, तो आप ये दो पॉइंट्स पुट अप कर सकते हैं। पहला तो ये है चिप शॉर्टेज हुई थी, बहुत ही मैसिव सुपर जो वो था सेमीकंडक्टर जो चिप्स थी उनकी शॉर्टेज थी, तो पहला तो वो एक मेजर फैक्टर हो गया, सॉरी, उसकी वजह से प्रोडक्शन डाउन हो गया था, तो ये एक बात है। दूसरी बात है ईवी के सेगमेंट के अंदर ऑटोमोबाइल कंपनीज मूव करने की कोशिश कर रही हैं ज़्यादा से ज़्यादा। टाटा के अंदर हमने देखा नेक्सॉन उन्होंने रिलीज़ कर दी है, बाकी टेस्ला इंडिया के अंदर आ गई है, तो वो सब चीज़ें हैं। और उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी नाइन हंड्रेड अभी के टाइम पर ईवी चार्जिंग स्टेशन बन गए हैं इंडिया के अंदर, जो कि सेवेंटी नाइन थाउजेंड प्रोजेक्टेड है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक। तो इस तरीके से है बाकी तो ये सब चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो। थोड़ी सी रिसर्च करेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि चिप चिप शॉर्टेज जो थी वो किस टाइम से किस टाइम पर थी, ईवी का कब था, जो पुश है वो शुरू हुआ इंडिया के अंदर, जैसे टेस्ला कब इंडिया के अंदर आया, नेक्सॉन कब रिलीज़ हुई, वो सब है। तो इस तरीके से बाकी सारा। नाउ ये न्यूज़ ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। एंतागी एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसका नाम आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंट हो सकता है पेपर्स वगैरह के लिए, जिसका है national tel Technical advisory group on immunisation. ये बेसिकली वैक्सीन वगैरह के लिए ये एक तरीके से आप कह सकते हैं कि चेकिंग करता है कि वैक्सीन ठीक है या नहीं है एक तरीके से। ना उसके अलावा एक और इसके अंदर छोटी सी फुल फॉर्म है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी। इसका कोई काम नहीं है इस न्यूज़ के अंदर, बट मतलब ये दी हुई है तो मैंने इन्होंने ही सबमिट किया रिपोर्ट जो यहाँ पे बताई हुई है, और वो फॉर्मुलेट की थी, उसके लिए रिसर्च की थी एन तागी ने, मतलब एन तागी बोलते होंगे शायद इसको शॉर्ट फॉर्म में। खैर उस तो इस रिपोर्ट के अंदर क्या है कि यहाँ पर जो वैक्सीन्स है बेसिकली उनको बूस्टर शॉट की तरह, बूस्टर शॉट मतलब आपको दो डोजेस लग चुके हैं, उसके अलावा एक बूस्ट करने के लिए इम्यूनिटी आपको एक शॉट लगवाना, मतलब वैक्सीन लगवाना, तो वो सब है बूस्टर, वो बूस्टर शॉट है। तो वो अभी डिसीजन उसके ऊपर नहीं आया है क्योंकि ओमिक्रॉन का हमें कुछ पता नहीं है कि ये बूस्टर शॉट मतलब इसको वो कर पाएगा, उससे बचा पाएगा या फिर नहीं बचा पाएगा। दूसरा है किड्स की वैक्सीनेशन का वो भी कोई वहाँ पर रिपोर्ट नहीं है, नो डिसीजन है उसके ऊपर भी, जैसे बूस्टर शॉट के ऊपर है, क्योंकि हमें दो रीज़न है। पहला रीज़न तो कि किड्स की इम्यूनिटी थोड़ी वैसे ही कम होती है, तो वैक्सीन की वजह से उनकी डेथ ना हो जाए, पहला तो रीज़न है इसके अंदर आर्टिकल के अंदर। दूसरा रीज़न है कि अगर हम अभी के लिए कोवैक्सीन, कोविशील्ड जो पॉपुलर वैक्सीन है वो लगा भी देंगे तो ओमिक्रॉन से बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे, इसका भी कोई प्रूफ नहीं है। तो यहाँ पर रिसर्च चल रही है। रिसर्च के अंदर क्या कर रहे हैं लोग कि एक ओमिक्रॉन टाइप का स्ट्रेन बना रहे हैं। स्ट्रेन मतलब होता है एक डमी वायरस बना रहे हैं जिसके अगेंस्ट ये कोशिश करेंगे कोविशील्ड या कोवैक्सीन कोई भी हो सके। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपका एक भी डोज नहीं लगा है और आप 18 प्लस हैं तो आप एक डोज लगवा लीजिए। मैं मैंने पहले भी शायद न्यूज़ के अंदर बोला था जब ये चल रहा था। खैर आगे चलते हैं। Reliance and Abu Dhabi chemicals to set up two billion chemicals JV in UAE. बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। रिलायंस यूएई और अबू धाबी मतलब एक ही बात है, तो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा कर रहा है, मतलब एक तरीके से बिजनेस बहुत ज़्यादा कर रहा है, इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा है, बिजनेस बहुत ज़्यादा कर रहा है। मैं आपको पहले इसका बैकग्राउंड देता हूँ, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। रिलायंस और सऊदी अरामको नाम की एक कंपनी है और ये इसको आप मोटा मोटा रिलायंस बोल सकते हैं दुबई का। दुबई का रिलायंस सोचिए कितनी पावर होगी। तो ये सब हर कंपनी, मतलब ये कंपनी काफ़ी सारे बिजनेसेस के अंदर है, जैसे आपकी ऑयल का सेक्टर हो गया, ईवी का सेक्टर हो गया, sustainable energy, wind energy, solar energy, इन सब के अंदर बहुत ही बड़े लेवल की कंपनी। मुझे डेटा पता नहीं है अभी, बट मेरे ख्याल से one of the top companies है दुबई की। तो इसके अंदर इन दोनों की एक डील होने वाली थी जिसके अंदर सऊदी अरामको ट्वेंटी परसेंट अक्वायर करने वाला था रिलायंस के अंदर, तो इसके लिए था, और फिफ्टीन बिलियन उसकी वैल्यूएशन थी जितना वो ट्वेंटी परसेंट के लिए, तो वो हो गया यहाँ पर। अब इसमें रिलायंस, मतलब ये डील कैंसिल हो गई थी बेसिकली, और रिलायंस ने वापस से अपनी वैल्यूएशन को इवैल्यूएट करवाना शुरू कर दिया। और उसके साथ ही साथ रिलायंस ने अबू धाबी में ही एक और बड़ी इन्वेस्टमेंट वाला एक बिजनेस ढूंढ लिया है जिसके साथ वो करने वाले हैं केमिकल सेक्टर के अंदर। तो ये कंपनी की मतलब रिलायंस की फर्स्ट इन्वेस्टमेंट होगी मिडल ईस्ट के अंदर। पहले तो वो ले रहे थे इन्वेस्टमेंट, अभी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं यहाँ पर। तो two billion chemical, two billion dollars की वर्थ का केमिकल जेवी सेटअप होने वाला है यूएई के अंदर। तो वहाँ पे वो ये केमिकल एक्सट्रैक्शन वगैरह के लिए ये होने वाला है। और will construct and operate chlor alkali process. Chlor alkali होता है क्लोरीन और एल्कलाई बेस्ड प्रोसेस। आज ये थोड़ी केमिस्ट्री वाली चीज़ है, बट आप बेसिकली मान सकते हैं कि बहुत पॉपुलर चीज़ों के अंदर यूज़ होता है, जैसे आपके विनेगर वगैरह के अंदर क्लोर एल्कलाई, आपके आ, बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जैसे आपके एथिलाइल डाइक्लोराइड होता है, क्लोर एल्कलाई, ये सब चीज़ें यूज़ होती रहती हैं। और बाकी पीवीसी तो आपको पता ही पीवीसी पाइप्स वगैरह होते हैं, तो वो सब इसके अंदर यूज़ होता ही रहता है। तो वो केमिकल आपको एक्सट्रैक्ट करना, मैन्युफैक्चर करना, वो सब चीज़ें जो हैं इसके अंदर होने वाली हैं इनके जॉइंट वेंचर के अंदर। तो इस तरीके से होता है। ना ना ये वाला न्यूज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको मैंने यहाँ पर छोड़ दिया बीच में। तो अब चलते हैं ईटी पाकिस्तान सेक्शन के ऊपर। इसके अंदर आपको पहले फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में समझा देता हूँ। जो पहली न्यूज़ है उसके अंदर लिखा है futures and options traders mount bearish bets on mid cap IT on valuation concerns. तो एफ एन ओ के अंदर फ्यूचर्स एंड ऑप्शन होता है, एफ एन ओ का मीनिंग। तो अगर आपको पता है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस क्या होता है तो मैं बहुत ही मतलब वो करूँगा कि आप स्किप कर सकते हैं थोड़ा सा आगे, बट मैं एक बार समझा देता हूँ फिर से। तो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का मीनिंग बहुत ही ईजी भाषा में क्या होता है, गोल्ड का एग्जांपल लेके मैं कई बार बताता हूँ। दिसंबर के अंदर अभी के लिए मान लेते हैं कि गोल्ड का प्राइस चल रहा है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर टेन ग्राम्स। तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकते हैं किसी ज्वेलर के साथ या फिर किसी भी पर्सन के साथ कि भाई मैं आपसे इसी प्राइस के ऊपर जैन में, फेब में कभी भी आपसे गोल्ड जो गोल्ड है उसको बाय कर लूँगा या सेल कर दूंगा अगर आप मेरे पास पड़ा है तो। मैं फिफ्टी थाउजेंड के प्राइस के ऊपर जो आज का प्राइस है उसको फ्यूचर की डेट के ऊपर सेल करूँगा या बाय करूँगा आपके साथ। ये कॉन्ट्रैक्ट है एक। तो इसमें हो सकता है, इसमें हो सकता है कि आपका प्राइस है वो फोर्टी एट थाउजेंड पर चले जाए, तो अगर आप बाय कराए आपने फिफ्टी थाउजेंड पर तो आपको लॉस हो जाएगा, और अगर आपने सेल कराया तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और हो सकता है फिफ्टी टू थाउजेंड पर चले जाए, अगर आपने बाय करा था तो आपको प्रॉफिट हो गया, सेल करा था तो लॉस हो गया। तो इस तरीके से होता है बेसिकली कि आप कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर कर सकते हैं कि आप इसी प्राइस के ऊपर फ्यूचर डेट के ऊपर ट्रांजैक्शन को कवर कर सकते हैं, मतलब कंडक्ट करा सकते हैं। तो ये होता है बेसिकली फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट। अब एक और ही फ्यूचर का छोटा भाई होता है ऑप्शंस। ऑप्शंस के अंदर क्या होता है, आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आपने जो ये ट्रांजैक्शन अपने कॉन्ट्रैक्ट में लिखवाई थी ये आप करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। अगर आपने लिखा बाय का ऑप्शन, आपने बाय किया, आस्क ऑप्शन है, बिड ऑप्शन, व्हाटएवर, तो वो आप चाहें तो बाय कर सकते हैं, नहीं तो आप एक छोटा सा प्रीमियम का अमाउंट दे करके अपना लॉस, मतलब वो आपका हो जाएगा जितना प्रीमियम आपने दिया है, और आपको नहीं बाय करना पड़ेगा। फिर वो फ्यूचर के अंदर आपको बाय करना ही पड़ेगा, ये कंपल्शन होती है। तो फ्यूचर एंड ऑप्शन इस तरीके से होता है, वर्क करता है। बाकी सेलिंग के अंदर, सेल करने के अंदर भी दोनों बातें होती हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। अगर आप ऑप्शन लेते हैं तो आप बेच सकते हैं, नहीं तो आप से छोड़ भी सकते हैं उसको। नाउ इसी का ही एक और बड़ा भाई होता है फ्यूचर का, फॉरवर्ड्स। फॉरवर्ड का क्या मीनिंग होता है कि यहाँ पर बेसिकली फ्यूचर का कॉपी पेस्ट है, बट फ्यूचर्स के अंदर थोड़ी सिक्योरिटी होती है। जैसे आपने मान लेते हैं ज्वेलरी, ज्वेलर से ट्रेड किया, वो कल को हो सकता है प्राइस, मान लेते हैं आपने बाय का ट्रेड किया था और प्राइस ऊपर चला गया, तो वो भाग भी सकता है वहाँ से कि भाई मैं आपको क्यों दूँ फिफ्टी टू थाउजेंड में। मान लेते हैं उसने कॉन्ट्रैक्ट फाड़ दिया, तो वो आप क्या कर सकते हैं, तो कुछ नहीं कर सकते। तो वहाँ पर रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, कोई फिक्स्ड नॉर्म्स वगैरह नहीं है, वो आपसे कह सकता है कि मेरे को सिक्योरिटी दो पहले, ये सब चीज़ें हो सकती हैं। तो उसमें आप फंस जाएंगे एक तरीके से अगर ऐसा नहीं होगा। और हो सकता है आप अपनी साइड से वो ना करें, कॉन्ट्रैक्ट को पूरा ना करें। तो बेसिकली ये सब दिक्कतें होती हैं फॉरवर्ड के अंदर। फॉरवर्ड के अंदर कोई बॉडी नहीं होती है, इंस्टीट्यूशनल बॉडी नहीं होती है। और ऐसे ही अगर हम फ्यूचर्स की बात करेंगे, फ्यूचर्स के अंदर एक बॉडी सेटअप की गई है जो ये सारा काम देखती है इसके अंदर, तो वो सेबी ही है, उसकी सेबी ही ये सारा कंडक्ट कराती है और देखती है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर नहीं कर रहा है और कुछ ऐसा चीज़ कर रहा है तो वो ऑब्वियसली उसको स्यू कर देगी यहाँ पर। तो इस तरीके से होता है पूरा। अब यहाँ पर न्यूज़ के अंदर ये है कि F N O traders mid cap I T segment के अंदर, I T क्या होता है आपको पता ही है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जैसे आपकी इन कंपनी का नाम है नीचे आपको समझ में आएगा, Vodafone Idea, T V S motor, Godrej properties, तो ये सब जो चीज़ें हैं इनके अंदर I T sector के अंदर जो मिड कैप कंपनीज हैं I T के अंदर टॉप भी चल रही हैं, जैसे आपकी टी सी एस है, ये सब है, ये टॉप पे चल रही हैं। तो छोटी, इनसे थोड़ी छोटी कंपनियाँ, तो उनके ऊपर एफ एन ओ ट्रेडर्स की बियरिश बेट्स लग रही हैं। अब अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट इसके अंदर आप बियरिश बेट्स कैसे लगा सकते हैं, आप सेलिंग कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं पहले से ही कि उसमें अगर आपको प्राइस गिरेगा तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये बियरिश बेट्स का मीनिंग होता है कि आपने पहले सेल कर दिया है, इसको सेल करने के ऑप्शंस लगा दिए। और ऐसा नहीं है कि आपको पहले बाय करना पड़ेगा तो आप सेल कर सकते हैं, पहले सेल भी कर सकते हैं, बाद में बाय कर सकते हैं कम प्राइस के ऊपर, मतलब अगर आपको प्रॉफिट होना है। तो इस तरीके से हुआ है यहाँ पर। इसका रीज़न यही है, वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हो गई है तो वो थोड़ा कम करने के लिए। तो यहाँ पर इतना कोई इसके अंदर खास बात नहीं थी। फ्यूचर्स और ऑप्शंस एक इंपॉर्टेंट पार्ट था, और जो फ्यूचर्स वाला पॉइंट था, मतलब जो फॉरवर्ड्स वाला पॉइंट था, वो यहाँ पर वापस से आएगा इस न्यूज़ के अंदर। Now R B I weighs bonds forwards reaches out to life insurers. तो आरबीआई ने लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो है उनको आप कह सकते हैं कि बोला है, पिच करने की कोशिश की है कि आप बॉन्ड फॉरवर्ड्स को खरीद सकते हैं। बॉन्ड फॉरवर्ड्स का मीनिंग क्या होता है? फॉरवर्ड्स मैंने आपको अभी बताया, फॉरवर्ड्स का मीनिंग क्या है कि कोई बॉडी सेटअप नहीं है जो बीच में दोनों साइड से मैंडेट कर रही हो, यहाँ पर भी नहीं है। <clears throat> हालांकि आप आरबीआई की बात करें तो वहाँ पर ऐसा फ्रॉड नहीं हो सकता है, बट बीच में आप यहाँ पे भी देखेंगे कोई बॉडी नहीं है। आरबीआई बॉन्ड्स ये जो भी है इसको बेचेगा और लाइफ इंश्योरेंस कंपनी उसको खरीदेंगी, कोई बीच में नहीं है।
तो किसके फॉरवर्ड हैं ये? बेसिकली बॉन्ड के फॉरवर्ड्स हैं, जिसके ऊपर गोल्ड के थे, यहाँ पे बॉन्ड के हैं बस बेसिकली। तो बॉन्ड के अंदर क्या है कि आप चाहें तो आप खरीद बॉन्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं फ्यूचर डेट के ऊपर, इस तरीके से। यहाँ पर आपको देखिएगा यहाँ पर RBI is understood to weighing a proposal to allow bond forwards, a deal under which a financial institution can buy a specific government security for a pre agreed price at a future date. तो आप समझ गए होंगे कि एक आज के प्राइस के ऊपर फ्यूचर डेट के ऊपर हम बाय कर सकते हैं क्या, ये कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से बॉन्ड फॉरवर्ड का एक एग्जाम्पल या आप कह सकते हैं कि एक नया टाइप का सिक्योरिटी बना के इनको देना चाहता है आरबीआई। तो उसमें बहुत सारे रीजंस हैं इसके, आरबीआई के अपने रीज़न हैं और ये लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के लिए अपने अपने लिए एक अच्छी बात हो सकती है। यहाँ पे तीन रीज़न मैंने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे उनको हाईलाइट किया है। पहला है helps insurers to lower the risk, क्योंकि सीधी सी बात है बॉन्ड के अंदर हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, बॉन्ड के अंदर हम इन्वेस्टमेंट या जो भी इन्वेस्टमेंट करता है वो करता ही इसलिए है कि वो अपना रिस्क को कम कर सके, तो वो यहाँ पर एक फंक्शन तो हो ही जाएगा। दूसरा है market for bond forward would sorry would deepen the fixed income market. तो यहाँ पर फिक्स्ड इनकम मार्केट जो है उसको बड़ा कर देगा। सीधी सी बात है, फिक्स्ड इनकम मार्केट का मीनिंग क्या होता है कि वहाँ से आपको जो भी सिक्योरिटीज़ है इस मार्केट के अंदर, वहाँ से आपको एक फिक्स्ड टाइप की इनकम आ सकती है। जैसे आपको सॉरी जैसे कोई बॉन्ड आपने खरीदा तो वहाँ से आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट आने ही आने वाला है, चाहे इकोनॉमी डूब रही हो फिर भी आरबीआई आपको इंटरेस्ट पे करेगा, चाहे उसको पैसे प्रिंट करके देने पड़े, ऐसा नहीं होता है बट फिर भी फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पर फिक्स्ड इनकम का मार्केट जो होता है वो बहुत ही सेफ, एफडी वगैरह जो होती हैं, बॉन्ड्स होते हैं, डिबेंचर होते हैं किसी कंपनी के, और ट्रिपल ए रेटेड सिक्योरिटीज़ होती हैं, वो सब इसके अंदर आती हैं। तो वो मार्केट भी इससे डीपन होगा क्योंकि आफ्टर ऑल आप बॉन्ड्स के अंदर ही इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और फॉरवर्ड खरीद रहे हैं, जो उसका स्पॉट वाला होता है या फिर सेल करने वाला होता है वो नहीं खरीद रहे हैं। तो अगर आप फॉरवर्ड खरीद रहे होते हैं यहाँ पे, जैसे आपने यहाँ पे बाय किया हुआ है, तो बाय करने में आप सोचेंगे कि मैं फिफ्टी थाउजेंड पे बाय कर लूँगा और अभी के लिए प्राइस ज़्यादा हो जाए तो बढ़िया हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, प्राइस का बढ़ने का प्रेशर ज़्यादा आ जाएगा मार्केट के ऊपर, तो प्राइस बढ़ सकता है इसके अंदर। तो यहाँ पर वो चीज़ें बढ़िया हो जाएंगी। Partly supporting the financing of fiscal deficit. Fiscal deficit का मीनिंग मैंने आपको कई बार बताया। फिस्कल जहाँ पे भी लगता है उसका मतलब होता है गवर्नमेंट बेस्ड, गवर्नमेंट के अंदर जो भी डेफिसिट आएगा उसको मीट करने की कोशिश कर सकते हैं। यही मेन रीज़न है आरबीआई ने जो बॉन्ड्स निकाले हैं कि उनको पैसा मिल जाए बेसिकली। तो यहाँ पर फॉरवर्ड के अंदर वो डालेंगे तो जब भी फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होगा वहाँ पे तो पैसे देने ही पड़ेंगे, तो वो देंगे वहाँ पर पैसे और आरबीआई के पास मनी फ्लो आ जाएगा यहाँ से। तो ये हमने पूरा देख लिया। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि पूरा पढ़ भी सकते हैं, बट इससे अच्छा आप दूसरे न्यूज़ को कवर कर लें, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। रीज़न को एक बार वापस से देख सकते हैं, रीज़न थोड़े कॉम्प्लेक्स थे और फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का ये जो कॉन्सेप्ट था वो भी आपको समझ में आना चाहिए।
Now C E info systems basically ये कंपनी है, इनका आईपीओ आने वाला है। ये आप कह सकते हैं कि आई गया है बस नाइन दिसंबर को इनका आईपीओ ओपन होने वाला है थर्टीन दिसंबर तक। और वन थाउज़ेंड करोड़ के आसपास इनका आई मतलब सॉरी हाँ वन थाउज़ेंड करोड़ के आसपास इनका इशू प्राइस चल रहा है। और one thousand to one thousand thirty three इनका आईपीओ प्राइस है जिस पर आप बिडिंग लगा सकते हैं। और अच्छा मैंने शायद कभी बताया नहीं बताया, आप आईपीओ प्राइस के अंदर मतलब आईपीओ जब होता है आप खुद से प्राइस रेंज को सिलेक्ट करके उस किसी भी प्राइस के ऊपर बिडिंग लगा सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये हो गया यहाँ पर। नाउ लॉट साइज इनका फोर्टीन शेयर्स का है, तो लगभग फोर्टीन थाउजेंड के आसपास इनका वो बन गया मिनिमम इन्वेस्टमेंट। तो सी इन्फो सिस्टम, अब मेन रीजन बात है कि ये किस सेक्टर के अंदर काम करती है कंपनी, सॉरी ये कंपनी काम करती है बेसिकली जियो स्पेशल सेगमेंट के अंदर। बहुत ही एक ऐसा सेक्टर है जिसके मतलब कोई जानता नहीं है इस सेक्टर को ज़्यादा। तो मैपिंग जैसे आपका गूगल मैप्स होता है तो वैसा वैसा ये सिस्टम्स बनाने में काम करते हैं, बैक एंड में काम करते हैं ज़्यादा, तो वो इसका है यहाँ पर। और जियो स्पेशल इसको बोलते हैं कि वो मतलब जियो आप समझ रहे हैं कि जियोग्राफी जैसे होती है, तो वो इसी से रिलेटेड होते हैं सब। तो यहाँ पर ये हो गया। और फ़ोन पे भी है, PhonePe India which holds 19.2% will not participate in the IPO। तो फ़ोन पे इंडिया इसके अंदर काफ़ी बड़ा चंक होल्ड करती है, 20% के आसपास, वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं आईपीओ के अंदर। ये आपको बुरी बात लग रही होगी सुनने में, बट ये उल्टी मतलब उल्टा अच्छी बात है कि वो आईपीओ के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। इसका मीनिंग है कि वो और ज़्यादा अपने आ, अपना जो होल्डिंग है उसको सेल नहीं करना चाहते हैं, वो कंपनी को अच्छा मानते हैं, मतलब कंपनी को। तो इस तरीके से यहाँ पर, हालांकि मैं इसके ज़्यादा उसमें एनालिसिस में नहीं घुसूंगा, जो यहाँ पे नीचे लिखा है बिजनेस है, फाइनेंशियल वैल्यूएशन, तो ये आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, बहुत ईजी भाषा के अंदर लिखा हुआ है। और यहाँ पर बोला ये हुआ है कि वैल्यूएशन भी ज़्यादा बड़ी नहीं है, और यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा मार्जिन बचा हुआ है अभी भी वैल्यूएशन के अंदर, तो वो चाहें तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इसके अंदर, जो लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड करना चाहते हैं। ना ये हमने देख लिया यहाँ पर पूरा। हम चलते हैं ये इकोनॉमिक कंपनी वाले सेगमेंट के, sorry companies and around the world वाले सेक्टर के अंदर। इसके अंदर दो तीन न्यूज़ है जो हम कवर कर लेते हैं पहले। नाउ इंडिया मो, ये बहुत ही अच्छी रिपोर्ट और बहुत ही अच्छा आर्टिकल आया है यहाँ पर। एक ऑर्गेनाइजेशन है basically world inequality organisation, world inequality lab बोलते हैं वो खुद को, आप कह सकते हैं खुद को बोलते हैं। तो उनकी एक रिपोर्ट हर साल आती है, जो आपने कई बार इंस्टाग्राम पोस्ट के ऊपर या मोटिवेशनल वीडियोस के अंदर सुना होगा ना कि टेन परसेंट लोग ही सारी इतनी फिफ्टी परसेंट वेल्थ को होल्ड करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, एक परसेंट लोग ही सबसे ज़्यादा कमाते हैं। तो वो सब चीज़ें जो हैं यही लैब दरअसल बताता है। हर साल इनकी रिपोर्ट आती है वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट, तो वो मतलब ईयर एंड में आती है, ऐसा नहीं है कि वो मार्च में जाके आती है जब फाइनेंशियल ईयर एंड होता है वर्ल्ड के, दिसंबर के आसपास इनकी रिपोर्ट आती है। तो ये पेरिस बेस्ड एक वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब है जो ये रिपोर्ट्स निकालता है। अब यहाँ पर ये पूरे वर्ल्ड की रिपोर्ट निकालता है और इंडिविजुअल हर कंट्री की भी रिपोर्ट्स निकालता है। तो वो बेसिकली 2022 की रिपोर्ट के अंदर पहले हम इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के अंदर हाफ बॉटम जो है, जो 50% नीचे से लोग हैं, वो 53,000 six hundred ten per month earn करते हैं। तो सॉरी पर मंथ नहीं सॉरी मतलब पर ईयर अर्न करते हैं। तो पर ईयर इतने में अर्न करना। और दूसरी बात, जो टॉप टेन पर सॉरी जो टॉप टेन परसेंट है वो twenty x more eleven lakh plus own करते हैं अर्न करते हैं पूरे साल के अंदर ऑन एंड एवरेज। तो ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा इनकम इनइक्वालिटी गैप है यहाँ पर ट्वेंटी टाइम्स का इनकम इक्वालिटी गैप है। दूसरी बात अगर हम बात करेंगे तो इंडिया के अंदर टॉप टेन परसेंट जो लोग हैं फिफ्टी सेवन परसेंट वेल्थ को होल्ड करते हैं एक तरीके से। तो इनकम और वेल्थ में बेसिक मीनिंग आपको पता ही है वैसे तो। इनकम आपकी पीरियोडिकल होती है, आपको किसी भी पर्पस से, किसी बिजनेस से, किसी भी चीज़ से आपको हर मंथ बेसिस पे या किसी भी टाइम पीरियड बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे कुछ ऐसे पैसे आते रहते हैं, मनी फ्लो चलता रहता है। और वेल्थ होती है कि अगर आप मान लेते हैं जो आपका मेन काम है उसको आप आज बंद कर देते हैं तो आपके पास जो भी असेट्स हैं वो कितने आप उससे पैसे उठा सकते हैं ताकि आपका सर्वाइवल मेंटेन रह सके। तो वो सब वो होता है वेल्थ। तो वेल्थ बेसिकली यहाँ पर यही कॉन्सेप्ट होता है, फिफ्टी सेवन परसेंट जो वेल्थ है वो टेन परसेंट लोग ही होल्ड करते हैं यहाँ पर। तो आपको मोटिवेशनल वीडियोस के अंदर ये चीज़ें वापस से दिखने वाली हैं शायद। खैर उसके अलावा अगर हम ग्लोबली बात करें तो यहाँ पर टेन परसेंट लोग जो हैं वो fifty two percent global income earn करते हैं। पूरे वर्ल्ड के अंदर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा income ten richest person earn करते हैं। और यहाँ पर इनकम की बात हो रही है। Whereas the poorest half of the population earns eight percent of it. तो हाफ पॉपुलेशन यानी नीचे से फिफ्टी परसेंट लगभग एट परसेंट ही इनकम ग्लोबल इनकम अर्न करते हैं। तो ये काफ़ी मतलब शॉकिंग से फैक्ट्स और इनकम इनइक्वालिटीज़ को दर्शाते हैं। इसीलिए उन उस लैब का नाम ही वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब पड़ गया है। तो यहाँ पर हमने पूरा देख लिया और दो ही डेटा इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। हालांकि इसके अंदर बहुत सारा डेटा है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। रिपोर्ट के अंदर तो मतलब दुनिया भर का डेटा है, तो आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं, गूगल के ऊपर आपको मिल जाएगी। और ये दोनों मेन डेटा थे जो मैंने आपको बताया, इंडिया का ये ऊपर वाला और वर्ल्ड का नीचे वाला यहाँ पर। तो ये हो गया यहाँ पर। और एक और इसके अंदर पॉइंट हाईलाइट किया गया ये कि पहले क्या होता था, ट्रेंड ऐसे रहता था कि अच्छी कंट्रीज़ के अंदर प्राइवेट वेल्थ, मतलब अच्छी मतलब डेवलप्ड डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर प्राइवेट वेल्थ ग्रो करती थी और इंडिया वगैरह के अंदर ऐसा नहीं होता था। तो यहाँ पर ये ट्रेंड चेंज हो गया। इंडिया के अंदर प्राइवेट वेल्थ बहुत ज़्यादा रेट से बूम कर रही है। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, अगर मैं छोटा सा एक और डेटा आपके ऊपर दूँ, मतलब आपको बताऊँ तो 290 परसेंट था 1980 के अंदर, मतलब अगर हम एक बेस ईयर से कंपेयर करेंगे तो वो 560 परसेंट पर चला गया, लगभग डबल के आसपास हो गया यहाँ पर। तो प्राइवेट वेल्थ का बूम इंडिया के अंदर चल रहा है यहाँ पर अभी के लिए। Now Biden Putin talk on Ukraine other topics amid war fears. तो ये बहुत ही मतलब ऐसी न्यूज़ है, आ, ये पॉलिटिकल न्यूज़ है बेसिकली। तो इसके अंदर क्या हुआ, यूएस के प्रेसिडेंट जो है जो बाइडन, इन्होंने मीटिंग की है कल रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से। प्यूटिन या पुतिन ही बोलते हैं शायद, पुतिन बोल प्यूटिन बोल देते हैं। तो इन्होंने इनसे बात की यूक्रेन में, वर्चुअली बात की है। तो यहाँ पर अच्छा वर्चुअली बात की है, ये जो यहाँ पे देखा है गूगल से फोटो ली हुई है, वर्चुअली ही मीटिंग हुई थी। तो इसके अंदर ये बेसिकली वॉर की कुछ कंडीशन यहाँ पर चल रही है और मेन रीज़न इसका इकोनॉमिक है। इकोनॉमिक रीज़न क्या है कि यहाँ पर और जैसे क्या है यूएस की आप जैसे रुपीज़ टू यूएस जो कन्वर्ट करते हैं, या आपने गूगल सर्च कभी कभी किया होगा, तो एक कंट्री को परमिशन लेनी पड़ती है दूसरी कंट्री से जहाँ की वो करेंसी है, अगर वो कन्वर्ट करती है अपने, आप कह सकते हैं कि अपने जो लोग रहते हैं वहाँ पर नेटिव्स के लिए, तो अगर वो कन्वर्ट करती है तो उसको परमिशन लेनी पड़ती है। रशिया ने परमिशन ली हुई है यूएस से तो वो कर सकती है, बट काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जिसको रशिया ने परमिशन दी हुई है और उनको यूएस ने परमिशन नहीं दी हुई, तो वो क्या करते हैं, वो यू रशिया आते हैं या फिर ऑनलाइन बेसिस पे। अब तो रशिया में पहले रशिया में करेंसी चलती है रूबल्स, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर रूबल्स, तो वो क्या करते हैं कि यहाँ पर अपने जैसे मान लेते हैं पाकिस्तान का रुपया ले लेते हैं, तो रुपया से वो रूबल्स में कन्वर्ट कराते हैं, रूबल्स से सॉरी वो डॉलर्स में कन्वर्ट करा लेते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर एक लूप होल बन जाता है डॉलर्स के लिए। तो यहाँ पर काफ़ी बार यूएस ने बोला भी है इस बात को लेकर के, बट क्योंकि रशिया इतनी पावरफुल कंट्री है, बड़ी कंट्री है, वहाँ पे बहुत सारा फ्लो और ट्रेड वगैरह चलता रहता है, तो वो बैन नहीं कर सकते अपने करेंसी को रशिया के अंदर या ऐसा कुछ, तो वो चलाते हुए रहते हैं। बट यहाँ पर कल मेन बात इसी के ऊपर हुई है कि आपको ये बंद कर देना चाहिए, कुछ कुछ कंट्रीज़ को हटा देना चाहिए इसमें से। तो वही है, अब यहाँ पर इनके रिलेशंस इंडिया और सॉरी जो आपके रशिया है और अमेरिका है उसके रिलेशंस में कई बार वो चीज़ें चलती रहती हैं, तो अगर थोड़ा सा भी कुछ हो जाता है तो पूरे वर्ल्ड को लगने जाता है, लगने लग जाता है कि वॉर होने वाला है। तो यहाँ पर वॉर फियर्स की इन्होंने वैसे ही लिख दिया है, बट यहाँ पर मेन बात जो थी वो मैंने आपको पूरी समझा दी यहाँ पर। तो ये हमने देख लिया। बाकी एक छोटी सी एक, एक और पॉलिटिकल टाइप की न्यूज़ है यहाँ पर कि रोहिंग्या में कुछ रेफ्यूजीज़ हैं या फिर म्यांमार के आसपास अभी एक पॉलिटिकल इशू चल रहा है, तो वहाँ पर कुछ रेफ्यूजीज़ रोहिंग्या में जाके सेटल हुए हैं, तो मतलब सेटल तो क्या हुए हैं, गए हैं बेसिकली। तो उन्होंने एफ बी को, फेसबुक को स्यू करा है वन फिफ्टी डॉलर्स के, वन फिफ्टी बिलियन डॉलर्स के लिए हेट स्पीच के लिए। तो यहाँ पर उन, उनके जो स्टेटमेंट है उसके अंदर ये भी लिखा हुआ है, Facebook is like a robot program with a singular mission to grow. तो मतलब बेसिकली कहना चाहते हैं कि जो कंटेंट या जो चीज़ें अभी के टाइम पर ज़्यादा लोग देखना चाहते हैं वही ये दिखाता है, वही सब करता है। तो प्रोपेगेंडा फैलाने का एक प्लेटफॉर्म बन के ही रह गया है। तो हेट हेट स्पीच के ऊपर, मतलब ऐसा नहीं कि फेसबुक के ऊपर पहला केस है, ये बहुत सारे होते रहते हैं। तो फेसबुक के ऊपर एक और केस यहाँ पर हेट स्पीच के ऊपर हो गया। तो इसके अंदर ज़्यादा डिटेल के अंदर नहीं जाते हैं कि क्या केस कहाँ पर है, तो ये हम यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को। और अगर आपको पसंद आया तो लाइक भी कर सकते हैं आप इस वीडियो को, ताकि और ज़्यादा थोड़ा प्रमोशन हो जाए वीडियो का तो चैनल के ऊपर। बाकी that's it and thanks for watching.